कबीर जी की चौथी साखी है, पखा पखी के कारनई सब जग रहा भुलान, निरपख होई के हरि भजई सोई संत सुजान। क्या कहते हैं कबीर जी? पखा पखी के कारनई, पखा पखी होता है पक्ष और विपक्ष, पक्ष और विपक्ष के कारण सब जग रहा भुलान, सारे संसार ने भुलान भुला दिया है किसको? ईश्वर को। अभिप्राय क्या है कि सभी व्यक्ति जो हैं वो ईश्वर के अस्तित्व के बारे में संदेह में हैं। कोई ये कहता है कि ईश्वर निर्गुण है, कोई कहता है सगुण है, साकार है, निराकार है, और हम सभी ईश्वर के अस्तित्व की इस बहस में उलझकर इस संसार में ईश्वर के सत्य को भुला बैठे हैं कि सत्य रूप में ईश्वर हमारे अंतर्मन में मौजूद है। निरपख होई के हरि भजई, निरपख, निरपख का मतलब होता है निष्पक्ष, होई होकर, हरि ईश्वर, भजई भजन करना चाहिए। हमें निष्पक्ष होकर हरि का भजन करना चाहिए। सोई संत सुजान, और जो व्यक्ति निष्पक्ष भाव से ईश्वर का भजन करता है वही सच्चा संत है, वही सच्चा साधु है, सुजान वही बुद्धिमान है। अर्थात भाव क्या है इस पद का कि हमें ईश्वर के अस्तित्व के बारे में बहस करने की बजाय केवल उनका नाम स्मरण करना चाहिए, क्योंकि यदि हम ऐसा करते हैं तभी हम अपने जीवन को सफल बना सकते हैं। काव्य सौंदर्य, सोई संत सुजान, सह सह की आवृत्ति है, अनुप्रास अलंकार है, और सबसे बड़ी बात दोहा छंद का प्रयोग किया गया है।